नमस्ते लखनऊ और Hungama Times News Network के सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं Anukriti Govind Sharma हूँ और पेशे से एक अभिनेत्री हूँ और हाल ही में लखनऊ में हमने कपिल तिलहरी जी के साथ एक शॉर्ट फ़िल्म शूट करी है। टाइटल है जिसका BAGGAGE. एक बहुत ही खास और प्यारी सी रोमांटिक लव स्टोरी है। ये आपकी कोई टिपिकल कॉलेज रोम कॉम नहीं है। It is not a usual run of the mill teenage romance. एक बहुत ही खास कहानी है, बहुत ही मेच्योर्ड सब्जेक्ट है, it's a matured love story. और इस कहानी में जो किरदार मैंने और कपिल जी ने साथ निभाए हैं, उन किरदारों की एक उम्र है। Those characters have a certain age to them. They have lived a few experiences in their life. और उन्हीं तजुर्बों के बलबूते पर इन किरदारों की एक मानसिक स्थिति उत्पन्न हुई है। उसी मानसिक स्थिति को, इसी सोच को बहुत ही बखूबी, बहुत ही खूबसूरती के साथ और बहुत ही सारे न्यूएंसेस के साथ इस शॉर्ट फ़िल्म में दर्शाया गया है। और इस चीज़ का सारा श्रेय हमारे डायरेक्टर अमितेश शुक्ला जी को जाता है, जिनके साथ हम दोबारा काम कर रहे हैं। I am collaborating with him for the second time in Lucknow here. और बहुत ही अच्छा लगा इस मूवी पर काम करके, क्योंकि कॉन्सेप्ट और स्टोरी लाइन बहुत ही मैच्योर्ड है। यही बोलूँगी that it is a very matured love story और कैरेक्टर्स जो हमने प्ले किए हैं, जो हमने निभाए हैं, बहुत ही मैच्योर्ड हैं। इनमें बहुत ही ज़्यादा कैसे बताऊँ आपको, किन शब्दों में बताऊँ, आपको बहुत ही ज़्यादा गहराई और ठहराव मिलेगा। इन कैरेक्टर्स में, इन किरदारों में आपको बहुत ही ज़्यादा ठहराव देखने को मिलने वाला है। बहुत ही रिलेटेबल कैरेक्टर्स हैं। ये जो मैच्योर्ड लव स्टोरी है बहुत ही रिलेटेबल है और ये एक ऐसी कहानी है जिससे I am sure बहुत सारे दर्शक रिलेट कर पाएँगे और इसके साथ कहीं ना कहीं अपने आप को पर्सनल लेवल पर जोड़ भी पाएँगे। कपिल जी वैसे भी मेरे बहुत ही खास और पुराने मित्र हैं और मेरे साथ साथ वो अभिनेता भी हैं। तो जब भी हमें साथ में किसी फ़िल्म में या किसी मूवी में काम करने का मौका मिलता है तो हमेशा बहुत ही अच्छा लगता है। इससे पहले भी कपिल जी और मैं कुछ शॉर्ट फिल्म्स पर एक साथ काम कर चुके हैं, जहाँ हमने ऑपोजिट लीड्स प्ले किए हैं। और अब ये जो आने वाली फ़िल्म है BAGGAGE, इसमें भी मैं लीड एक्ट्रेस का रोल निभा रही हूँ and Kapil ji is playing the lead actor opposite me. तो दोस्त तो वो हैं ही, मेरे पुराने मित्र हैं, लेकिन साथ में जब किसी प्रोजेक्ट पे, किसी क्रिएटिव प्रोजेक्ट पे या किसी फ़िल्म में साथ काम करने का मौका मिलता है तो उस काम को करने की जो खुशी होती है वो दोगुनी हो जाती है, क्योंकि मैं अपने पुराने मित्र के साथ काम कर रही होती हूँ। So all in all it was a very lovely experience working with him and आप सभी से, जो हमारी लखनऊ की प्यारी जनता है, जो हमारे दर्शक हैं, उनसे बस मेरी यही गुजारिश रहेगी और यही दरख्वास्त रहेगी कि इसी तरह जैसे पहले भी था, उसी तरह भविष्य में भी आपका प्यार, सम्मान और साथ हमारे साथ बना रहे। क्योंकि एक एक्टर को और कुछ नहीं चाहिए होता, बस अपने दर्शकों का प्यार, सम्मान और प्रोत्साहन चाहिए होता है। तो बस हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि हम तो जी और जान लगाकर मेहनत करके ये कोशिश दिन रात करते रहते हैं कि आपको बढ़िया से बढ़िया कंटेंट और बढ़िया से बढ़िया मनोरंजन प्रदान कर सकें। बस आपसे यही गुजारिश है, आखिरी में बस यही बोलना चाहूँगी कि आपका सपोर्ट हमारे साथ बना रहे, आपका जो प्यार हमें आज तक मिला है, जो सपोर्ट मिला है, जो प्रोत्साहन आपने हम सभी के प्रति दिखाया है, बस उसको बनाए रखिए, उसको हमारे प्रति बरकरार रखिए और हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए। BAGGAGE short film बहुत ही जल्द रिलीज़ होने वाली है यूट्यूब पे, तो हमारे साथ बने रहिए, हमारा साथ निभाते रहिए और जब BAGGAGE short film release होगी तो आप सभी को पता ही चल जाएगा। And do definitely watch the film. आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगी कि मूवी को ज़रूर देखिए, क्योंकि ये मेरा मानना नहीं, ये मेरा विश्वास है कि आपको ये मूवी बहुत पसंद आने वाली है, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग इस शॉर्ट फिल्म की कहानी के साथ रिलेट कर पाएंगे और अपने आप को इससे कहीं ना कहीं जोड़ पाएंगे। नमस्ते।